नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में school, college, gym, पार्क बंद, सरकार की नई गाइडलाइन जारी। झारखंड में लगातार बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण के मामले को रोकने के लिए सीएम hemant Soren सरकार ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। बता दें, राज्य में बुधवार से कई बड़े प्रतिबंध लगा दिए गए हैं। राज्य में कोरोना के बढ़ती रफ्तार को देखते हुए मुख्यमंत्री ने एक हाई लेवल मीटिंग के बाद यह निर्णय लिया है। सरकार ने सभी स्कूलों, कॉलेजों को अगले आदेश तक बंद करने का निर्णय किया है। सभी कक्षाएं ऑनलाइन संचालित होगी। वहीं पार्क और जिम को भी अगले आदेश तक बंद कर दिया गया है। बैठक में निर्णय लिया गया कि आने वाले दिनों में होने वाले दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं अपनी नियमित समय पर होंगी। वहीं शादियों में 200 से ज़्यादा लोगों को एक जगह जमा होने पर पाबंदी रहेगी। झारखंड में 8 और 9 अप्रैल को बारिश। झारखंड में अभी मौसम शुष्क है। बता दें, 8 अप्रैल के आसपास झारखंड के ऊपर हल्का निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, इसका असर दिखेगा। मौसम केंद्र रांची के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार 6 और 7 को मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 8 और 9 अप्रैल को हल्की बारिश के साथ वज्रपात भी हो सकता है। बता दें, हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। झारखंड सरकार का फैसला। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण रोकने के लिए सरकार की सख्ती शुरू। सभी सरकारी व निजी school, college, gym, park, cinema hall, swimming pool अगले आदेश तक के लिए बंद। आठवीं से ऊपर की सभी कक्षाओं में ऑफलाइन पढ़ाई की अनुमति पर रोक। स्कूलों को ऑनलाइन क्लास चलाने की ही अनुमति। पूर्व निर्धारित सभी परीक्षाएं होंगी। परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र को माना जाएगा पास। कोरोना वायरस को लेकर जारी गाइडलाइन का पालन करना सबके लिए अनिवार्य। समूचे झारखंड में आज रात से नाइट कर्फ्यू लागू। रात आठ बजे से सुबह छः बजे तक बाहर निकलने पर रोक। वहीं रात आठ बजे के बाद राज्य भर के सभी प्रतिष्ठान रहेंगे बंद। धार्मिक स्थल व रेस्टोरेंट में पचास फीसद उपस्थिति की छूट। यात्री वाहनों में सवारी की संख्या, क्षमता आदि होगी। केंद्र ने झारखंड को दिए कोविशील्ड वैक्सीन के 20 लाख डोज। भारत सरकार ने झारखंड के लिए कोविशील्ड की 20 लाख डोज आवंटित कर दी है, लेकिन राज्य में मंगलवार को भी टीका नहीं पहुंच पाया। बता दें, राज्य टीकाकरण पदाधिकारी डॉक्टर अजीत प्रसाद के अनुसार केंद्र ने मंगलवार को कोविशील्ड वैक्सीन के 20 लाख डोज आवंटित करने पर अपनी स्वीकृति दे दी है। उनके अनुसार इतनी डोज 15 अप्रैल तक राज्य को मिलेगी। हालांकि इनमें एक खेप एक दो दिनों में झारखंड पहुंचने की उम्मीद है। झारखंड में आज से नाइट कर्फ्यू, रात आठ बजे से सुबह छः तक रोक। मुख्यमंत्री hemant Soren ने समूचे झारखंड में नाइट कर्फ्यू लागू करने का आदेश दिया है। बता दें, कोरोना वायरस संक्रमण के लगातार बढ़ने के बाद मंगलवार को सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। झारखंड में अगले आदेश तक सभी school, college, gym, cinema hall, park और सार्वजनिक स्थान बंद रहेंगे।
बता दें, पूरे प्रदेश में रात आठ बजे के बाद तमाम प्रतिष्ठानों को खोलने पर रोक लगा दी गई है। इसके साथ ही रात आठ बजे से सुबह छः बजे तक घरों से बाहर निकलने पर रोक लगाई गई है। नाइट कर्फ्यू पूरे राज्य में लागू रहेगा। बाबूलाल के दल बदल मामले में चार मई को अंतिम सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में मंगलवार को दल बदल मामले में सुनवाई हुई। बताते चले कि दल बदल मामले में भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी के खिलाफ स्पीकर के स्तर से जारी नोटिस को बाबूलाल मरांडी ने हाई कोर्ट में चुनौती दी है। मंगलवार को सुनवाई के दौरान स्पीकर की ओर से इस मामले पर जवाब दाखिल किया गया, पर इस अदालत ने कहा कि इस मामले में अब अंतिम सुनवाई चार मई को होगी। झारखंड की गरीब जनता के जीवन से खेलने की इजाज़त नहीं दे सकते हाई कोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट ने रांची के सदर अस्पताल में 300 बेड चालू नहीं किए जाने पर कड़ी नाराज़गी जताई है। अदालत ने मंगलवार को कहा कि यह बहुत ही गंभीर मामला है, लेकिन सरकार इसे गंभीरता से नहीं ले रही है। अधिकारियों की कार्यप्रणाली पर टिप्पणी करते हुए अदालत ने कहा कि अधिकारियों की लापरवाही के चलते कोरोना काल में यहाँ के लोग 300 बेड से वंचित रहे। अधिकारियों को झारखंड के गरीब लोगों के जीवन से खेलने की इजाज़त कोर्ट नहीं दे सकता है। झारखंड सरकार का फैसला, सब कुछ बंद। झारखंड सरकार ने कोरोना संक्रमण रोकने के लिए राज्य में एक बार फिर से कड़ाई शुरू कर दी है। बता दें, लॉकडाउन सरीखी सख्ती के तहत अब सभी school, college और सार्वजनिक जगहों को बंद कर दिया गया है। शादी विवाह को छोड़कर कोई भी आउटडोर या इंडोर कार्यक्रम नहीं होंगे। शादी में अधिकतम 200 लोग और अंतिम संस्कार में अधिकतम 50 लोग ही हो सकेंगे शामिल। बता दें, सभी तरह के जुलूस धार्मिक सहित पर रोक लगा दिया गया है। किसी भी पब्लिक प्लेस पर पाँच से ज़्यादा लोग नहीं जुटेंगे। वहीं दसवीं और बारहवीं को छोड़कर सभी कक्षाओं के लिए स्कूल बंद रहेंगे। स्कूलों को 10 दिनों में नामांकन प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश। निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत बीपीएल श्रेणी के 25 प्रतिशत बच्चों का नामांकन कक्षा एक से आठवीं तक में किए जाने को लेकर Guru Nanak senior secondary school में मंगलवार को बैठक हुई। इस संबंध में जिला शिक्षा अधीक्षक ने निर्देश दिया कि सभी विद्यालय 10 दिन के अंदर नामांकन प्रक्रिया पूरी करे और कार्यालय को पूरी रिपोर्ट उपलब्ध कराए। झारखंड में बारह नए केस मिले हैं, जो रांची से पाँच सौ उनचालीस, बोकारो पैंसठ, चतरा पाँच, देवघर सैंतालीस, धनबाद बहत्तर, dumka इकतीस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ इक्यानवे, गढ़वा नौ, गिरिडीह पाँच, गोड्डा अठारह, गुमला तेईस, हजारीबाग पंद्रह, जामताड़ा इकतीस, खूंटी उन्नीस, कोडरमा चौवालीस, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा बारह, पाकुड़ तेईस, पलामू छः, रामगढ़ उन्नीस, साहिबगंज सैंतीस, सरायकेला पाँच, सिमडेगा सात और पश्चिमी सिंहभूम से तीस मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में चार मरीज की मौत हुई है, जो रांची से दो, गुमला से एक और गिरिडीह से एक शामिल हैं। बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ चौवालीस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अड़सठ सौ चौवालीस है। भारत में एक लाख पंद्रह हज़ार दो सौ बासठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख छियासठ हज़ार दो सौ आठ है, वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या आठ लाख अड़तीस हज़ार छः सौ तैंतीस है।
बिजली से जुड़ी समस्याओं के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बिजली विभाग ने नया आदेश निकाला है। बता दें, इसके तहत अब उपभोक्ताओं को शिकायत दर्ज कराने के लिए बिजली कार्यालय आने की जरूरत नहीं होगी। विद्युत रांची एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव के मुताबिक जिन उपभोक्ताओं का लो वोल्टेज ट्रांसफार्मर में फ्यूज नहीं निकालना, फ्यूज उड़ना, ट्रांसफार्मर जलने सहित अन्य समस्याएं हो, वे व्हाट्सएप नंबर चौरानवे इकतीस तेरह छप्पन बयासी पर सूचना दे सकते हैं। झारखंड के तीन जिले हैं सबसे ज़्यादा प्रदूषित। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने देश के सौ औद्योगिक शहरों में मौजूद प्रदूषण का आकलन कराया है। इसमें झारखंड के हजारीबाग, सरायकेला और रामगढ़ को गंभीर रूप से प्रदूषित शहरों में रखा गया है। बता दें, इस श्रेणी में पूरे देश के इकतीस शहरों को रखा गया है, जबकि अति गंभीर रूप से प्रदूषित श्रेणी में अड़तीस शहरों को रखा गया है। सीएम के काफिले पर हमले के आरोपित भैरव सिंह ने हाई कोर्ट में दाखिल की जमानत याचिका। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren के काफिले पर हमले के आरोपित भैरव सिंह ने झारखंड हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर जमानत की गुहार लगाई है। इससे पहले रांची सिविल कोर्ट से भैरव सिंह की जमानत याचिका खारिज हो चुकी है। इसके बाद उसने हाई कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की है। खूंटी जिला परिषद का सहायक अभियंता दस हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी रांची की टीम ने खूंटी जिला परिषद के सहायक अभियंता अशोक कुमार को दस हजार रुपये रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। बता दें, वे अरगोड़ा थाना क्षेत्र के हरमो हाउसिंग कॉलोनी के अस्थायी निवासी हैं। पलामू में स्वास्थ्य विभाग तैयार। कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए पलामू जिला स्वास्थ्य विभाग ने भी कोरोना के खिलाफ मजबूती से जंग लड़ने की तैयारी की है। बता दें, कोविड केयर सेंटर व अन्य तैयारियां शुरू कर दी गई है। पलामू में कोरोना को लेकर 480 बेड आरक्षित हैं। इसमें सभी सीएचसी और मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में कोविड केयर सेंटर बनाया गया है। हजारीबाग में वन कर्मियों पर जानलेवा हमला, छह घायल। गौतम बुद्ध वन प्राणी आश्रयणी के वन कर्मियों पर मंगलवार शाम जानलेवा हमला किया गया। बता दें, इस हमले में छह कर्मी घायल हो गए हैं। घायलों में प्रभारी वनपाल अनिल राम भी शामिल हैं। घायलों में नरेश यादव की स्थिति गंभीर बताई जाती है। बता दें, घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार गौतम बुद्ध वन प्राणी आश्रयणी के क्षेत्र में कुछ लोगों द्वारा कुआं बनाया जा रहा था। रामगढ़ में अधिवक्ता की हत्या से रोष, डीजीपी से निष्पक्ष जांच की मांग। रामगढ़ में अधिवक्ता अजय महतो की निर्मम हत्या से राज्य भर के अधिवक्ताओं में रोष है। बता दें, एक बार फिर सरकार से प्रोटेक्शन कानून बनाने की मांग तेज हो गई है। बार काउंसिल सदस्य संजय विद्रोही ने कहा कि राज्य में आए दिन अधिवक्ताओं की हत्या हो रही है। अधिवक्ताओं की सुरक्षा सुनिश्चित हो सके, इस कारण अविलंब अधिवक्ता प्रोटेक्शन कानून बनाया जाए।
गढ़वा में एनएच पचहत्तर होगा फोर लेन, सैंतालीस करोड़ मंजूर। गढ़वा में जल्द ही एनएच पचहत्तर को फोर लेन किया जाएगा। इस पथ में 205 किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। बता दें, केंद्र सरकार ने इस सड़क निर्माण कार्य के लिए छियालीस पॉइंट नौ नौ करोड़ रुपए स्वीकृत करते हुए इस पर मुहर लगा दिया है। यह जानकारी सांसद विष्णुदयाल राम ने दी है। लोहरदगा में नक्सली संगठन टीएसपीसी के नाम पर पोस्टर। लोहरदगा में एनएच पचहत्तर कुड्डू चंदवा रोड किनारे विद्युत पावर सब स्टेशन टीको के नज़दीक एक निर्माणाधीन भवन में नक्सली संगठन टीएसपीसी के नाम पर पोस्टर चिपकाया गया है। पोस्टर देखने के बाद से लोगों में दहशत की स्थिति है। चतरा में एक युवक ने मौसी से मंदिर में रचाई शादी। झारखंड के चतरा में मौसी भतीजे के रिश्ते को शर्मसार करने का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। बता दें, एक युवक ने रिश्ते में लगने वाली मौसी को भगाकर उनके साथ मंदिर में शादी रचा ली है। दोनों ने शहर के हीरू नदी स्थित शिव मंदिर में शादी रचाई। रांची जिला स्तरीय अनुकंपा समिति की बैठक में 16 प्रस्ताव को स्वीकृति। रांची जिला स्तरीय अनुकंपा समिति की बैठक मंगलवार को समाहरणालय सभागार में आयोजित की गई। बता दें, उपायुक्त सह अनुकंपा समिति के अध्यक्ष छवि रंजन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में सामान्य एवं चौकीदार के आश्रितों के आवेदन की विस्तार से समीक्षा की गई। बैठक के दौरान कुल 27 मामलों की समीक्षा की गई, जिसमें चौकीदार के दो में से एक मामलों को समिति की ओर से स्वीकृति दी गई, जबकि अन्य 25 में से 15 मामलों को स्वीकृति दी गई। प्रशासन का सहयोग नहीं करने वालों पर होगी कड़ी कार्रवाई। धनबाद उपायुक्त। धनबाद उपायुक्त सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमाशंकर सिंह ने मंगलवार को कहा कि वैश्विक महामारी कोविड 19 के दौरान संक्रमित मरीजों का उचित समय पर उचित उपचार किया जाना अत्यंत आवश्यक है। इस दौरान संक्रमित व्यक्ति द्वारा प्रशासन को सहयोग नहीं करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। रांची जिला प्रशासन। रांची में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों और आम लोगों की लापरवाही को लेकर रांची पुलिस अब कड़ाई करेगी। बता दें, रांची के सिटी एसपी सौरभ और एसडीएम समीरा एस ने मंगलवार को पुलिस अधिकारियों के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक कर हर हाल में कोविड गाइडलाइन का पालन कराने का निर्देश दिया है। कोविड गाइडलाइन उल्लंघन करने वालों के खिलाफ प्राथमिकी भी दर्ज की जाएगी। दुमका जिला प्रशासन। दुमका जिले में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या को देखते हुए डीसी राजेश्वरी बी और एसपी अंबर लकड़ा की अगुवाई में जिला प्रशासन की पूरी टीम ने शहर के मुख्य चौक चौराहों का भ्रमण कर लोगों से मास्क पहनने एवं सामाजिक दूरी का पालन करने को लेकर जागरूक किया। साथ ही नगर थाना से मास्क चेकिंग अभियान की शुरुआत की गई, जो टीन बाजार चौक होते हुए सीधी चौक पर खत्म हुई।
धान बिक्री में किसानों को नहीं होगी परेशानी, पलामू एसडीओ। सदर अनुमंडल क्षेत्र में किसानों को धान बिक्री के लिए कोई परेशानी नहीं होगी। बता दें, किसान सरकारी दर पर धान की बिक्री सहायता से कर सकेंगे। इसके लिए अतिरिक्त गोदाम की भी व्यवस्था की गई है। धान बिक्री संबंधित किसानों की समस्या की शिकायत पर सदर एसडीओ राजेश कुमार शाह ने तत्परता दिखाते हुए मंगलवार को बैरिया स्थित बाजार समिति पहुंचकर धान की खरीद बिक्री के व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। थैंक.